अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी स्पेशल Chickenomleterecipe जो कि बहुत ही आसान तरीके के साथ बनाएंगे। जो लोग चैनल पर न्यू हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही दिए बेल आइकन को कर लें प्रेस, आने वाली वीडियो के तमाम नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको फ्री में मिलें। पैन मैंने रख लिया है जो कि गर्म हो चुका है। इसके अंदर ऑयल ऐड कर देते हैं जो कि थ्री टेबल स्पून है। थ्री टेबल स्पून ऑयल ऐड करने के बाद आपने इसको कर लेना है नॉर्मल सा गर्म। जब ये गर्म हो जाएगा तो इसके अंदर हम ऐड कर देंगे जो बाकी इंग्रेडिएंट्स हैं वो मैं आपको साथ साथ बताऊंगी। सबसे पहले आपने इसके अंदर ऐड करना है प्याज, जो कि एक अदद हमने नॉर्मल साइज़ की ली है, या यूँ कह लें कि तकरीबन थ्री टेबल स्पून, जो कि एक एग हम यूज़ करेंगे। इसके लिए नॉर्मल छोटे साइज़ की प्याज काफ़ी है। इसको आपने हल्का सा फ्राई कर लेना है जो कि एक मिनट से भी कम है। जब ये नरम हो जाएगा तो इसके अंदर ऐड कर लेंगे सब्ज़ मिर्च। सब्ज़ मिर्च जो कि मैंने एक अदद ली थी बड़े साइज़ की, जिसको बिल्कुल आपने बारीक कट कर लेना है। और जैसा कि प्याज सोते हो चुका है तो इसके अंदर ऐड कर देते हैं सब्ज़ मिर्च। सब्ज़ मिर्च ऐड करने के बाद अगेन आप इसको कर लें मिक्स। जब ये मिक्स हो जाएगा तो इसके अंदर आपने ऐड कर देना है चिकन, जो कि मैंने पहले बॉईल करके रख लिया था और इसको मैंने छुरी की मदद से क्यूब्स में कट कर लिया है और इसका टेस्ट बहुत ही मज़े का आएगा। आपने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है। जब हम चिकन ऐड कर लेते हैं तो तकरीबन हमने इसको एक मिनट तक इन चीज़ों के साथ अच्छे तरीके से भून लेना है। इसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे सब्ज़ मिर्च। हाफ टी स्पून इसके अंदर ऐड कर लेना है नमक और हाफ टी स्पून ऐड कर लेनी है दाड़ा मिर्च। ये ऐड करने के बाद आपने जो टमाटर हैं वो लास्ट पे ऐड करना है, क्योंकि टमाटर का जो पानी है इन मसालों के साथ अच्छे तरीके से सेट हो जाएगा और हमने टमाटरों को एंड पर ऐड करना है। जब नमक और ये डाल लिया है, इसको मिक्स करके आपने इसके साथ ही टमाटर ऐड कर देने हैं। टमाटर ऐड करने के बाद जब ये पानी छोड़ देगा तो उसके फ़ौरन बाद आपने इसके अंदर एग ऐड कर लेना है। जैसा कि टमाटर का पानी खुश्क हो चुका है, अब हमने लेना है एक बाउल और बाउल के अंदर एक एग को डाल के उसको फोक की मदद से अच्छे तरीके से बीट करना है और बीट करने के बाद आपने इसको डाल लेना है उस मिक्सचर पे। मिक्सचर पे डालने के बाद आपने उसको बिल्कुल मीडियम हीट पे एक से दो मिनट के लिए कवर करके रखना है और उसके बाद आप इसको डिश आउट कर सकते हैं। अब आप इसको रमज़ान में भी ट्राई कर सकते हैं। सहरी में आप इस रेसिपी को बनाएं, बहुत ही मज़े की है और I hope आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जो लोग चैनल पे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही दिए बेल आइकन को प्रेस कर लें। इंशाल्लाह आगे भी आपके साथ नई नई वीडियोस शेयर करूँगी, आपके साथ रमज़ान के रिलेटेड भी आपके साथ काफ़ी सारी मैं रेसिपीज़ शेयर करूँगी। और अगर आप चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और इसको हम कवर करने लगे हैं एक मिनट के लिए। एक मिनट के बाद हम इसको डिश आउट कर लेंगे। बहुत ही आसान सी रेसिपी है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बनाई है और मेरी कोशिश होती है मैं आपके साथ वही रेसिपी शेयर करूं जो आप इजीली बना सकें।
डिश आउट कर लिया है। अब आप भी बना के इस रेसिपी को कीजिएगा एंजॉय। मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाअल्लाह आपको मैं मिलूँगी एक नई वीडियो के साथ। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।